प्यारे बच्चों, आज हम देख रहे हैं BCom third year final account of the companies and managerial remuneration chapter देख रहे हैं। इसका पहला वीडियो हमने थ्योरी का बनाया था जो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आज हम इसका पार्ट टू ले रहे हैं, थ्योरी का ही पार्ट है और आज का जो हमारा फोकस रहेगा वो Managerial Remuneration पे रहेगा। देखो, Managerial Remuneration क्या होता है, यहाँ से मैं आपकी बात शुरू करता हूँ ताकि हम इसको समझ सकें। जितनी भी कंपनी होती है उनमें क्या करना होता है कि उनको एक मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त करना होता है, है ना। तो जो टॉप मैनेजमेंट जिसको हम बोलते हैं, जिसको एक काम करना होता है, मैनेजिंग क्या होता है, मैनेजिंग डायरेक्टर, एमडी जिसको बोलते हैं। तो एमडी का जो अपॉइंटमेंट होता है वो हर कंपनी को करना होता है। आ रही बात समझ? अब एमडी जो होता है वो मैनेजिंग डायरेक्टर पूर्णकालीन भी हो सकता है और अंशकालीन भी हो सक-, हो सकता है। पूर्णकालीन यानी होल टाइम, अंशकालीन यानी पार्ट टाइम। तो फुल टाइम भी हो सकता है और पार्ट टाइम भी, क्योंकि एमडी बहुत बड़ी पोस्ट होती है किसी भी कंपनी में और जो हाईएस्ट एक्सपीरियंस्ड लोग होते हैं उनको एमडी की पोस्ट मिलती है। एमडी का अब एक व्यक्ति के पास हो सकता है दो या तीन कंपनियां भी एमडी के रूप में हो, इसलिए अगर वो मान लो एक व्यक्ति तीन जगह पे एमडी के रूप में काम कर रहा है तो ऑब्वियस है वो पूर्णकालीन नहीं हो सकता है, उसको क्या करना पड़ेगा, अंशकालीन हो गया, यानी कुछ समय के लिए वो आपकी कंपनी देखता है, कुछ समय के लिए किसी और कंपनी देखता है। इवन एमडी एक ही व्यक्ति के चार कंपनियां हैं तो चारों का एमडी एक ही व्यक्ति हो सकता है। क्लियर है ये बात? एमडी कौन होता है? मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, जो मुख्य रूप से उस पूरी कंपनी की जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको संभालता है। क्लियर? अब जो एमडी है उसको रेम्यूनरेशन देने की बात यहाँ पे चल रही है। एमडी कौन है, पहला प्रश्न। एमडी वहां का एक व्यक्ति है जो एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति है और उसे अपॉइंटमेंट कौन देता है? Share holder, board of director. और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपने में से ही किसी व्यक्ति को एमडी नियुक्त कर सकता है और हो सकता है वो किसी और को बाहर से हायर भी कर ले। तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात यह आती है कि उसको क्या दिया जाएगा, रेम्यूनरेशन दिया जाएगा, उसको सैलरी दी जाएगी। तो ऑब्वियस है एमडी की पोस्ट के लिए नॉर्मल सैलरी तो होती नहीं है, तो उसको कितना दिया जा सकता है उस पे ये रूल्स और गाइडलाइन है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा दे दो तो वो पैसा इन्वेस्टर्स का है, तो इन्वेस्टर्स के पैसे को आए वैसे खर्च नहीं कर सकते। मैं हर बार एक ही बात कह रहा हूँ, कंपनी लॉ को जब आप पढ़ेंगे तो हर बार एक ही बात समझ में आएगी कि कंपनी लॉ एक ही बात कहता है कि जो इन्वेस्टर है उनका लॉस नहीं होना चाहिए, इन्वेस्टर को वेलफेयर होना चाहिए, इन्वेस्टर को खातों की जानकारी पूरी होनी चाहिए। इन्वेस्टर मेन बेस होता है क्योंकि पैसा पब्लिक का लगा हुआ है।
पब्लिक के साथ कोई भी फ्रॉड नहीं हो, उसका पैसा वेस्टेज नहीं जाए, वो ही यहाँ पे है। तो Managerial Remuneration भी तो एक बड़ा पेमेंट होता है, तो वो पेमेंट अगर आप करते हो तो वो जाता कहाँ है? पब्लिक के प्रॉफिट में से ही तो जाता है ना, प्रॉफिट में से ही तो खर्च हो रहा है। तो उसके लिए एक लिमिट बना दी कि भाई इससे ज़्यादा आपको पेमेंट नहीं देना है, कंपनी लॉ में इसका प्रावधान कर लिया गया है। तो उसको हम आज देख रहे हैं। प्यारे बच्चों, हेडिंग आप देखें, अनुसूची फिफ्थ पार्ट सेकंड और थर्ड, तो शेड्यूल फिफ्थ बोलते हैं इसको, तो शेड्यूल फिफ्थ इसका लॉ है। केंद्र सरकार के अनुमोदन के बिना, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उससे आपको परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, अप्रूवल नहीं करना है। प्रबंध संचालक, मैनेजिंग डायरेक्टर, पूर्णकालीन संचालक, फुल टाइम डायरेक्टर और प्रबंधक यानी मैनेजर को देय पारिश्रमिक। तो हेडिंग हो गई है, Remuneration payable to managing director, whole time director और manage manager without manager without approval of central government. तो रेम्यूनरेशन पेबल है यानी देना है, लेकिन ये वो लिमिट है जिसमें आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल की आवश्यकता नहीं है। तो आप समझ गए होंगे कि अगर इस लिमिट से बियॉन्ड आप जाते हो तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल करवाना पड़ेगा। तो हमारे जो लॉ है उसमें अप्रूवल से पहले के दे रखे हैं। और आपको ये भी बता दो कि सारी कंपनियाँ इसी को फॉलो करती है, कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाने की इच्छा नहीं रखती है, इतना रेम्यूनरेशन वो नहीं देती है। तो अब वो नियम क्या है वो इसमें समझें। बच्चों, इसमें आपके पहली हेडिंग क्या कहती है, लाभ वाली, वाली कंपनियों द्वारा देय पारिश्रमिक, खंड फर्स्ट, प्रॉफिट। जिन कंपनियों में प्रॉफिट है वो कितना रेम्यूनरेशन दे सकती है, क्लियर। दूसरा सेकंड पॉइंट, लाभहीन या अपर्याप्त लाभ वाली कंपनियों द्वारा केंद्र सरकार के अनुमोदन के बिना देय पारिश्रमिक पार्ट टू, यानी ऐसी कंपनियाँ जिनमें लाभ नहीं हो रहा है तो ऑब्वियस है मैनेजिंग डायरेक्टर आपने अपॉइंट किया तो उसको रेम्यूनरेशन तो देना ही पड़ेगा, चाहे प्रॉफिट हो या नहीं हो। तो इसमें क्या लिमिट लागू होती है, ये दो पॉइंट इसमें आपके आते हैं। एक लाभ कमाने वाली कंपनियों में रेम्यूनरेशन कितना होता है और एक जिनमें लाभ नहीं होता है उनमें आप रेम्यूनरेशन कितना दे सकते हो। तीसरा पॉइंट इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, चौथा पॉइंट भी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पांचवा पॉइंट ये है कि इसमें आपकी कंपनियों में ज़्यादा व्यक्ति काम करते तो क्या है, ये तीनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे जो प्रैक्टिकल पार्ट से रिलेटेड ये दो बातें इंपॉर्टेंट है। पहली, जिनमें प्रॉफिट होता है वो कंपनियाँ कितना रेम्यूनरेशन देगी, और दूसरा जिनमें आपके प्रॉफिट नहीं होता है तो उनमें कितना रेम्यूनरेशन दिया जा सकता है। अब ये जो बाकी तीन पॉइंट है वो हमारे ना तो एप्लीकेबल है, क्योंकि उसने कहा विशेष परिस्थितियाँ, तो विशेष परिस्थितियाँ सवालों में नहीं होती है, तो हम अभी प्रैक्टिकल पार्ट को ही इस वीडियो में ले रहे हैं। बाकी आप थ्योरी स्टडी कर सकते हैं, मना नहीं है।
अब अपना पहला पार्ट यहाँ से शुरू होता है। फ़र्स्ट, लाभ वाली कंपनियों द्वारा देय पारिश्रमिक, remuneration payable by the company having profit. उसमें क्या है वो देखो। इसमें बहुत सिंपली फ़र्स्ट पॉइंट, मैं टू द पॉइंट चल रहा हूँ और जो जो मेन बातें हैं ना, और ये सारी बातें आपकी बुक में है, आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसमें सब कुछ है, इसलिए लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप तो वहाँ पे उसको अंडरलाइन कर लेना खाली। क्या लिखा है? सभी संचालकों, सभी संचालक मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर, प्रबंध संचालक हो, पूर्णकालीन यानी होल टाइम डायरेक्टर हो, चाहे आपके मैनेजर हो, सारे तीनों यदि हैं, मान लो आपने तीनों ही अपॉइंट कर रखे हैं, को किसी भी वित्तीय वर्ष के शुद्ध लाभ के 11 प्रतिशत तक की राशि, यानी 11 परसेंट, आप इसको सिर्फ़ इतना याद रख लो, 11 परसेंट तक आप उसे क्या दे सकते हो, रेमुनरेशन दे सकते हो। Clear? 11 percent of profit, okay, under section 198, ये याद रखना है। प्रॉफिट का 11 परसेंट तक आप Managerial Remuneration दे सकते हो, तीनों को अधिकतम। इसका मतलब अगर तीनों है तो भी 11 परसेंट है, अब आपस में बांट लो, वो वाला हिसाब रहेगा, 11 परसेंट से ऊपर नहीं जाएगा। नंबर दो, यदि कंपनी में केवल एक ही प्रबंधक या प्रबंधक है, प्रबंध संचालक यानी मैनेजिंग डायरेक्टर या मैनेजर है, केवल एक है, ऊपर वाले में कौन थे? तीन थे, तो तीन थे तो अधिकतम ग्यारह परसेंट, केवल एक ही होता है, एक ही होता है तो आप शुद्ध लाभ का कितना परसेंट दे सकते हो? पांच परसेंट। तो सेकंड पॉइंट आपका हो गया पांच, तो तीन के लिए ग्यारह और एक के लिए पांच, सही है। थर्ड पॉइंट, यदि कंपनी में एक से अधिक प्रबंध संचालक तथा पूर्णकालीन संचालक है तो उन सभी को अधिकतम शुद्ध लाभों के 10 प्रतिशत तक दिया जा सकता है। तो इसमें दो हो गए, कौन? प्रबंध संचालक और पूर्णकालीन संचालक। तो यदि दो हैं तो अधिकतम कितना दिया जा सकता है? दस परसेंट। गणित समझ में आ रही है? तीन में ग्यारह, एक में पांच और दो में दस, बस इतना ही है। आगे थर्ड फोर्थ पॉइंट, अंशकालीन संचालकों का पारिश्रमिक, यानी आपके केवल पार्ट टाइम ही है, मैनेजिंग डायरेक्टर केवल पार्ट टाइम है, तो वो क्या कहता है? अ पॉइंट, यदि कंपनी में कोई प्रबंध संचालक पूर्णकालीन संचालक नहीं हो तो उन्हें अधिकतम शुद्ध लाभ तीन प्रतिशत तक पारिश्रमिक का भुगतान किया जा सकता है। फुल टाइम कोई है ही नहीं, केवल पार्ट टाइम रख रखा है, तो पार्ट टाइम को आप केवल कितना दे सकते हो? तीन परसेंट दे सकते हो। ब पॉइंट, यदि प्रबंध संचालक या पूर्णकालीन संचालक भी हो तो उन्हें अधिकतम शुद्ध लाभ के एक प्रतिशत तक पारिश्रमिक का भुगतान किया जा सकता है। किसको? अंशकालीन संचालक को।
तो ये अंशकालीन संचालक के बारे में हमें बताया गया। तो इसमें मूल रूप से जो हमें याद रखने वाली बात है, मैक्सिमम तीन के लिए ग्यारह परसेंट, दो के लिए दस परसेंट, एक के लिए पाँच परसेंट, केवल अंशकालीन है तो तीन परसेंट और सारे हैं तो अंशकालीन के लिए एक परसेंट। ठीक है, बस ये इतना ही है। अब आपका फ़र्स्ट पॉइंट समाप्त हो गया, यानी वे कंपनियाँ जिनमें प्रॉफिट होता है वो हो गया समाप्त, समझ में भी आ गया, बहुत सिंपल सा रूल है। अब आता है सेकंड, लाभहीन जिसमें लॉस है, लाभहीन जिसमें प्रॉफिट नहीं है, तो लॉस यदि किसी कंपनी में है तो कंपनियों द्वारा केंद्र सरकार के अनुमोदन के बिना देय पारिश्रमिक, तो उनका रेम्यूनरेशन कितना हो सकता है, तो उसके लिए एक टेबल दे रखी है बच्चों। यदि कंपनी की पूंजी इतनी है तो उसका वार्षिक पारिश्रमिक इतना हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो सबसे पहले अगर आपके प्रभावी पूंजी कैपिटल नेगेटिव है या पाँच करोड़ से कम है, यानी आप ये कह सकते हो माइनस से पाँच करोड़, या आप इसको कह सकते हो ज़ीरो से पाँच करोड़, तो आप कितना लाख दे सकते हो? तीस लाख तक वार्षिक पारिश्रमिक दे सकते हो, इसके लिए कोई परमिशन की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद में पाँच करोड़ से सौ करोड़, तो फाइव टू हंड्रेड करोड़, ये ऊपर सारे करोड़ में है, ठीक है, तो कितना लाख? बयालीस लाख। फिर उसके बाद में सौ करोड़ से दो सौ पचास करोड़ कितना? साठ लाख। और 250 करोड़ से यदि अधिक कैपिटल है, इफेक्टिव कैपिटल, प्रभावी पूंजी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इफेक्टिव कैपिटल, तो आप 60 लाख रुपए तथा 2 करोड़ से अधिक प्रभावी पूंजी के लिए 0.01 प्रतिशत का अतिरिक्त पारिश्रमिक भी दे सकते हो। तो 60 लाख तो दे ही सकते हो। अब 2 करोड़ से 250 करोड़ से जितना भी ऊपर है, तो दो सौ पचास का मान लो 300 करोड़ है फॉर एग्जाम्पल, तो 250 करोड़ तक तो 60 लाख, ऊपर कितना बचा? 50 करोड़। उस 50 करोड़ को गुणा कर देना है 0.01 से, उतना और जोड़ लो तो वो और आप दे सकते हो। ये इतना सही आपके इसमें आता है। कंपनी अपनी साधारण सभा में पारिश्रमिक भुगतान का विशेष प्रस्ताव पारित करके पारिश्रमिक की इस राशि को दुगना कर सकती है, तो वो उसको अपने एजीएम में बात करके ऐसा किया जा सकता। तो ये दो रूल ही है प्यारे बच्चों। पहला रूल, जब प्रॉफिट हो तो परसेंटेज में चल रहा है, जब प्रॉफिट नहीं है, लॉस है, तो भी कंपनियाँ दे सकती है, पर वो डिपेंड करेगा उसकी इफेक्टिव कैपिटल पे, और उसमें हमारे पास ये इन लैक्स दे रखा है, तो ये टेबल अपने को याद रखनी है। आगे अब बच्चों हम देखते हैं इफेक्टिव कैपिटल।
प्रभावी पूंजी यानी इफेक्टिव कैपिटल की कंप्यूटेशन कैसे होती है? तो बहुत सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। सबसे पहले अ पॉइंट निम्न को जोड़ा जाएगा। क्या क्या चीज़ें जोड़ेंगे? कुल प्रदत्त पूंजी, पेड अप कैपिटल, ये ठीक है। उसमें जोड़ना है अंश प्रीमियम, शेयर प्रीमियम दो, सही चल रहा है। रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है। दीर्घकालीन ऋण यानी लॉन्ग टर्म लोन और जमाएं जो एक वर्ष के बाद देय हों, जिसमें कार्यशील पूंजी, अधिविकर्ष, ऋणों पर ब्याज जिन्हें चुकाया न गया हो, बैंक गारंटी आदि को सम्मिलित किया जाएगा। यानी कोई भी ऐसा है जिसका एक साल बाद में पेमेंट करना है तो वो भी इसमें जुड़ जाएगा। तो ये चार पांच बातें आपके टोटल करनी है। ये आप नोटिस करें, ये सारी शेयर होल्डर्स फंड है और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज हैं, सही है ना। यहाँ पे भी एक साल बाद कहता है, मतलब लॉन्ग टर्म ही हो गया। तो दो चीजें जोड़ी हैं, अगर हम इसको शॉर्ट में कहें तो share holders fund plus long term liabilities, ये दो चीजें जोड़ी हैं हमने इफेक्टिव कैपिटल की गणना के लिए। अब इसमें से घटाने के लिए वो क्या कहता है, निम्न को घटाइए। कुल निवेश, टोटल इन्वेस्टमेंट, निवेश कंपनी की दशा में अंशों, ऋण पत्रों तथा अन्य प्रतिभूतियों में निवेश के अतिरिक्त, अगर आपने कहीं और इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसके अलावा यदि है तो घटाया जाएगा। और संचित हानियां, अभिगोपन कमीशन, ये पता है कौन सी चीज है, फिक्टिशियस एसेट्स। तो फिक्टिशियस एसेट्स यदि है तो वो घटा दिया जाएगा। बस ये इतना ही है। अ और ब की टोटल आई, दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो इफेक्टिव कैपिटल आ जाएगी। ये इफेक्टिव कैपिटल कहाँ जरूरत थी, वो लिखा था ना कि पांच करोड़ तक हो तो पांच करोड़ से सौ करोड़ तक हो, तो वो इफेक्टिव कैपिटल शब्द आया था वहां पे। तो ये इफेक्टिव कैपिटल यहाँ से कैलकुलेट की जाती है। क्लियर? कुल निवेश शब्द का मतलब है जितने भी आपके पेमेंट्स हैं, निवेश है, इन्वेस्टमेंट्स हैं, कौन से इन्वेस्टमेंट, निवेश कंपनी की दशा में अंशों, ऋण पत्रों तथा प्रतिभूतियों में निवेश के अतिरिक्त, उसके अलावा जितने भी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो सारे घटा दिए जाएंगे। तो एक तरीके से जैसे हम पहले लिखते थे ना, ये जो नेट एसेट्स निकालते थे, वैसे इफेक्टिव कैपिटल है। इफेक्टिव कैपिटल का मतलब वो पैसा जो हमारे क्या लगा हुआ है, बिजनेस में लगा हुआ है, that is effective in the business बोलते हैं इसको। तो ये उसका एक फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है। अब आगे देखते हैं प्यारे बच्चों, अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा इस चैप्टर का शुरू होता है, जो हमारे प्रैक्टिकल सवालों में बहुत काम आएगा। वो ये था, हमने ये तय किया कि वो कंपनियां जिनमें प्रॉफिट होता है वो 11% रेम्यूनरेशन दे सकती है प्रॉफिट का, ऐसा लिखा था ना हमने। तो वो 11% कौन से प्रॉफिट का दिया जा सकता है, तो उस प्रॉफिट की गणना है। तो आप इस पे स्टार लगा ले, आपके जितने भी सवाल हैं वो इन टेबल्स से बेस्ड होंगे।
Computation of profit for managerial remuneration under section 198 आपको ये प्रॉफिट जो इसमें कैसे कैलकुलेट होता है, उस प्रॉफिट की गणना करनी है और उसका 11 परसेंट आपको Managerial Remuneration देना है। बस ये इतना ही सवाल होगा। तो ये टेबल सबसे इंपॉर्टेंट है। इस सवाल में आप देखिए, इस टेबल में प्रश्न आपका कहाँ से स्टार्ट होता है? ग्रॉस प्रॉफिट से। तो सवाल को करने के दो तरीके होते हैं। एक ग्रॉस प्रॉफिट से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और एक नेट प्रॉफिट से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। दोनों टेबल हम इसमें अभी सीखेंगे, पर जब सवाल करेंगे तो हमारे जितने भी सवाल हैं वो सारे नेट प्रॉफिट से होंगे। हरी बात समझ, पर टेबल दोनों समझना इंपॉर्टेंट है। तो ग्रॉस प्रॉफिट से यदि हमारा प्रॉफिट शुरू होता है, हम कैलकुलेट क्या कर रहे हैं, दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ। हम कैलकुलेट कर रहे हैं computation of profit for managerial remuneration. Manager को जो रेम्यूनरेशन दिया जाएगा ग्यारह परसेंट, तो वो किस प्रॉफिट का निकाला जाएगा ग्यारह परसेंट, उस प्रॉफिट की गणना है और वो अंडर सेक्शन 198 आता है। क्लियर? तो इसमें हम ग्रॉस प्रॉफिट हमें सबसे पहले लिखना है। ऐड क्या क्या चीजें जोड़ेंगे? Subsidies and bounties received from government. Subsidy आपको पता ही है सब्सिडी शब्द क्या होता है, बाउंटीज भी सिमिलर शब्द होता है। अगर आपको गवर्नमेंट कोई भी सब्सिडी देती है तो वो जोड़ी जाएगी। क्लियर? नंबर दो, second, all other income of the company, लेकिन कंपनी कौन सी? एक्सेप्ट, निम्न को छोड़कर बाकी सारी इनकम लेनी है। तो ये सारी चीजें एक्चुअली जोड़ने वाली नहीं है, छोड़ने वाली है। सही है ना? इस लाइन में सबसे लास्ट में क्या लिख दिया? एक्सेप्ट, इनको छोड़कर बाकी सारी अदर इनकम है वो जोड़ दो। तो ये कौन सी है? Premium on issue of share and debenture, ये नहीं लेना है। बैलेंस ऑफ शेयर फॉरफिटेड नहीं लेना है। All capital profit and reserves नहीं लेना है। कैपिटल प्रॉफिट नहीं लेना है। Profit on revaluation of assets and liabilities recognised in the equity share reserves including surplus and P and L, ये भी नहीं लेना। इन सबको मैं अगर एक शब्द में व्यक्त करना चाहूं तो वो शब्द होगा पूंजीगत लाभ, कैपिटल गेन्स। ये सारे कैपिटल प्रॉफिट्स हैं, तो उनको इसमें नहीं लेना होता है। क्लियर ये बात? इनको छोड़कर अन्य कोई भी है तो वो सारे लिए जा सकते। लेस, घटाना क्या है बच्चों? इसमें से आप घटाएंगे ऑल एक्सपेंसेस, फिर शब्द आया एक्सेप्ट द फॉलोइंग, निम्न को छोड़कर सब घटा देना, निम्न को छोड़कर।
तो इनको छोड़ना है किस किस को? कॉर्पोरेट टैक्स नहीं घटाना, सुपर टैक्स नहीं घटाना, प्रोविजन फॉर टैक्स नहीं घटाना, Ex gratia payment to the employee नहीं घटाना। एक्सग्रेसिया पेमेंट शब्द का मतलब होता है दया के वसीभूत होकर जो पेमेंट करते हो, या आपने किसी एम्प्लॉय के अच्छे के लिए कोई पेमेंट कर दिया तो वो भी इसमें नहीं घटाना होता है, क्योंकि एक अकाउंटिंग मतलब एक्सपेंडिचर नहीं है। आपको दया आ गई, एक्सग्रेसिया मतलब होता है वॉलेंटरीली पेमेंट। देखो लिखा है यहाँ पे, अपनी इच्छा से कोई पेमेंट कर दिया एम्प्लॉय को, कोई दुखी एम्प्लॉय था, आपने उसको एक लाख की सहायता कर दी, आपका व्यक्तिगत मामला है, आपको दया आई आपने किया, कंपनी का मामला नहीं है, इसलिए वो ऐसा बोलता है। आगे all capital expenses and capital losses, ये अपने को छोड़कर, इनको छोड़कर सब घटा सकते हैं। गुडविल रिटर्न ऑफ और फिक्टिशियस एसेट्स, इनको छोड़कर बाकी सब घटा सकते हैं। ट्रांसफर टू रिजर्व, इसको छोड़कर सब घटा सकते हैं। Final dividend paid including tax on dividend distribution, इसको छोड़कर, इंटरिम डिविडेंड को छोड़कर, ये सारे छोड़कर शब्द है, इसलिए मैं उसको क्रॉस कर रहा हूँ कि ये सबको नहीं घटाना है। कौन सी मेथड में? ग्रॉस प्रॉफिट मेथड, याद रखना, क्योंकि जो यहाँ पे हम क्रॉस कर रहे हैं वो जब हम नेट प्रॉफिट मेथड में आएँगे तो वहाँ पे घटे हुए होते हैं, इसलिए उनको जोड़ना पड़ेगा। ये चीज़ भी आगे, ये सब शब्द वापस काम में आएगा। इंसेंटिव अवेलेबल इनकम टैक्स नहीं लेना है, लॉस ऑन रिवैल्यूएशन नहीं लेना है। ये सब आप नहीं लेंगे तो बाकी सारे कोई भी आपके एक्सपेंसेस हैं तो वो घटा दो। बाकी एक्सपेंसेस कौन से हुए? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स वेजेज पेमेंट है, सैलरी पेमेंट है, है ना, अन्य कोई डिस्काउंट है, अन्य कोई खर्चा है, वो सब घटाओ, इनको छोड़ देना खाली। और ये भी सारे कौन से बताए? कैपिटल पेमेंट्स हैं, पूंजीगत हानियाँ हैं, कैपिटल लॉसेस है, तो उनको छोड़ दें। ऊपर कैपिटल गेन्स छोड़े थे, नीचे कैपिटल प्रॉफिट आपके लॉसेस छोड़े हैं। ये करने के बाद में यहाँ पे प्रॉफिट आता है, तो ये कहलाता है profit of for managerial remuneration under section 198। इसका 11% जब हम निकालेंगे वो Managerial Remuneration होगा और वो आपका आंसर होगा। सवाल ये है बस, यानी इस पूरे चैप्टर का मेन पार्ट सिर्फ ये टेबल है, और इसमें भी ये ग्रॉस प्रॉफिट वाली टेबल है, इसलिए ज़्यादा काम के नहीं है। अब हम आते हैं मेन सवाल की तरफ, वो है आपके ये वाली table, computation of profit under section 198। इस पे स्टार लगा लो, वेरी इंपॉर्टेंट, सारे सवाल इसी टेबल से होंगे। इस टेबल से प्रॉफिट कैलकुलेट करना है और उसका 11% निकालना है। इस टेबल में आप देखिए स्टार्ट होता है profit as per statement of P and L. Gross profit होता है ट्रेडिंग अकाउंट से, पुरानी परंपराओं के हिसाब से याद रखें तो सही है ना। और नेट प्रॉफिट कहाँ से होता है? पी एंड एल से। तो ये प्रश्न नेट प्रॉफिट से शुरू होता है।
और और ये नेट प्रॉफिट कहाँ है? पी एंड एल में। तो हमारे जितने भी सवाल होंगे ना, उसमें ये वाला प्रॉफिट ही दिया हुआ होगा। तो ऑब्वियस है, हमें प्रश्न यहीं से शुरू करना पड़ेगा। ग्रॉस प्रॉफिट दिया हो तो वहाँ से शुरू करें। इसलिए ये मेथड ही इंपॉर्टेंट है। पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब आया है। इसमें क्या है? Number one, adjustment regarding income, incomes of statement of P and L. P and L के एडजस्ट करना है। प्रॉफिट तो हमारे पास पहले ही आ गया था पी एंड एल का, तो उसमें जो जो चीजें सही नहीं है उसको एडजस्ट करनी है, इसलिए वो शब्द आता है यहाँ पे एडजस्टमेंट। क्या है? Add subsidy and bounties if not included as income in statement of P and L. यदि पहले सब्सिडी और बाउंटीज नहीं जोड़ी गई हैं तो अब आपको जोड़नी है। पहला पॉइंट। लेस, क्या घटाना है? Capital profit if included as income in statement of P and L account. Profit on revaluation of assets and liabilities recognized in the equity reserves including surplus in P and L account. यानी प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन और कैपिटल प्रॉफिट यदि है, वो पहले क्या थे, जुड़े हुए थे, तो उसे अब घटाना है। ये शब्द बार-बार काम में आएगा। कौन सा? यदि पहले हुआ था तो अब ये करना है। तो ये जो हमने जोड़े हैं वो इसलिए जोड़े क्योंकि पहले जुड़े हुए नहीं थे। ये हम घटाएँगे क्यों? क्योंकि ये पहले जुड़े हुए थे, प्रॉफिट था तो जुड़ा हुआ था, इसको घटाना पड़ेगा। अपोजिट काम होता है इसमें। क्लियर? और कौन सा? कैपिटल प्रॉफिट और प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन। उसके बाद में सेकंड एडजस्टमेंट है ये, adjustment regarding expenses and charges of statement of P and L. खर्चों के बारे में आपको क्या करना है, तो add, add following if charge to statement of P and L. आ गया ना, यदि पहले इनको घटाया गया हो, if charge to statement of P and L account. Charge करने का मतलब घटाना होता है। तो यदि ये खर्चे जो नीचे आ रहे हैं वो घटाए हुए हों तो जोड़ने हैं। क्लियर? उसमें पहला provision for taxation, item of appropriation यानी transfer to reserve and dividend, all capital expenses and losses, तो ये एक नंबर हो गया, ये दो नंबर हो गया, ये तीन नंबर हो गया। चौथा एक्सग्रेसिया पेमेंट, पांचवा एक्सेस प्रोविजंस अगर कोई आपने बना रखा है तो, छठा इन्वेस्टमेंट एंड डेवलपमेंट अलाउंस, सातवां managerial remuneration not managerial fees. तो अगर Managerial Remuneration आपने पहले चार्ज कर रखा है तो उसे वापस जोड़ दो। वो यही कहता है, देखो ऐड शब्द लिखा है, ये सारे जोड़ने वाले हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात। लेकिन ये जुड़ेंगे कब?
जब पहले घटाए हुए हों। क्लियर? फिर आठवां point, loss on sale of fix assets जोड़ना है। नौ number, loss on revaluation of assets and liabilities recognised, तो ये भी आपके जोड़ना है। ये सारी चीजें जब जोड़ दोगे तो आपका जो नेट प्रॉफिट था वो सही हो जाएगा। सही हो जाएगा तो जो प्रॉफिट आएगा वो आ जाएगा profit of managerial remuneration under section 198, ये आपका प्रॉफिट आएगा। तो अब आपका Managerial Remuneration का फॉर्मूला क्या होगा, तो लिखिए Managerial Remuneration equal to profit under section 198 into percentage of remuneration. Clear? ये आपके आता है फॉर्मूला। अब जैसे हमारा प्रॉफिट कैलकुलेट हुआ, मान लो एक बार के लिए 50 लाख रुपीस, तो पहली तो ये बात आ गई कि ये कंपनी कौन सी कंपनी है, प्रॉफिट वाली, सही है ना। प्रॉफिट आ गया 50 लाख, इसका मतलब प्रॉफिट वाली कंपनी है, और प्रॉफिट वाली कंपनी है तो उस पर कितना परसेंट होता है, मान लो तीनों हैं तो 11% हो जाएगा, तो 50 लाख का 11% निकालेंगे वो आपका आंसर हो जाएगा। बस ये इतना ही सवाल है बच्चों। यानी अब आप लोग मॉरल ऑफ the story में ये है कि ये फॉर्मेट आपको याद होना चाहिए, एक, और एक जो परसेंटेज वाला जो हमने सीखा था दो, बस, बाकी सारे रूल्स थे, उनका कोई ज़्यादा महत्व नहीं है। तो रूल्स की क्लास आपकी यहीं समाप्त होती है। अगली क्लास में हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखेंगे।